सो गाइज अगर आप लोग देखें तो अभी मेरे को AdSense Approval 2 या 3 दिन पहले मिला है मेरे एक Blogspot वाली Website पे, तो वो भी मैं आप लोगों को दिखा देता हूँ। देख सकते हैं Blogspot की Website है और इस पे मेरे को AdSense Approval मिल गया है। सो अगर आप लोगों को भी Blogspot Website पे AdSense Approval चाहिए तो आप लोगों को मेरा ये वीडियो देखना पड़ेगा। इसमें मैं आप लोगों को 5 या 6 ऐसे टिप्स बताने वाला हूं जिसकी मदद से आप लोगों को 100% AdSense Approval मिल जाएगा, वो भी Blogspot वाले डोमेन पे। सो हेलो गाइज, आप देख रहे हैं FT Thoughts, मेरा नाम है रवि कुमार एंड गाइज आज के इस वीडियो में मैं आप लोगों को बताने वाला हूं गाइज कुछ ऐसे टिप्स जिनकी मदद से आप लोग अपने Website को Google AdSense से अप्रूव करवा सकते हैं, चाहे वो Custom Domain पे हो या Blogspot वाले डोमेन पे हो। सो पूरा वीडियो देखिएगा, वीडियो पसंद आता है तो वीडियो को लाइक करिएगा एंड चैनल को भी सब्सक्राइब कर लीजिएगा। सो गाइस वीडियो स्टार्ट करने से पहले मैं आप लोगों को इस वीडियो के स्पॉन्सर्स के बारे में बताना चाहूंगा, जो है प्रो होस्टी, जो कि आप लोगों को इंडिया की बेस्ट वेब होस्टिंग प्रोवाइड करती है, वो भी बेस्ट कस्टमर सपोर्ट के साथ। आप लोगों को गाइज यहाँ पे shared hosting, WordPress hosting, VPS hosting, reseller hosting, सभी होस्टिंग मिल जाती है। कोई भी प्रॉब्लम आती है तो कस्टमर सपोर्ट से आप लोग बात कर सकते हैं। यहाँ पे आप लोगों को हर तरीके की होस्टिंग मिल जाती है। इनमें गाइस यहाँ पे आप लोगों को money back guarantee, 24/7 support, और आप लोग अगर मेरा Promocode FT23 use करते हैं तो आप लोगों को 30% का ऑफ भी मिल जाता है। तो जल्दी से विजिट करिए प्रो होस्टी पे और अपना जो भी होस्टिंग है उसे परचेज कर लीजिए। Get AdSense approval on any Blogspot website. तो जो सबसे पहली चीज है वो आप लोगों के ब्लॉग पे कुछ ऑर्गेनिक ट्रैफिक होना चाहिए। सो अगर आप लोगों को नहीं पता ऑर्गेनिक ट्रैफिक कैसे लाते हैं तो मेरे चैनल पे आके आप लोग प्लेलिस्ट में फ्री वेबसाइट ट्रैफिक वाली जो प्लेलिस्ट है देख सकते हैं। 181 वीडियोस है फ्री वेबसाइट ट्रैफिक से रिलेटेड। तो इनको देख के गाइज अगर आप लोग सारे स्टेप्स को अपनाते हैं तो गाइज इनिशियल ट्रैफिक आप लोगों के Website पे आने लगेगा। तो ये पहली चीज है जो कि आप लोगों को फुलफिल करनी है। इसके बाद गाइज जो सेकंड चीज है वो मोस्ट इंपॉर्टेंट चीज है, वो है make sure your article is valuable for Google. अब इसका क्या मतलब है मैं आप लोगों को बता देता हूं। इसका अगर हिंदी में देखें तो गूगल के लिए आप लोगों को वैल्यूएबल कंटेंट बनाना है, बट वो कैसे बनाएंगे मैं ये आप लोगों को एग्जाम्पल के थ्रू बताता हूँ। लेट्स सपोज आप लोग आर्टिकल लिखने जा रहे हैं हाउ टू मेक मनी पे। अब इस पे देखें तो गाइस कितने सारे आर्टिकल्स, कितना सारा इंफॉर्मेशन है। अगर हम इसे डबल कोटेशन में भी डाल के देखें तो आप लोग देखेंगे इतना इंफॉर्मेशन है कि आप लोग कुछ और नया इंफॉर्मेशन उसमें प्रोवाइड कर ही नहीं सकते। तो अगर आप लोग इस कीवर्ड पे आर्टिकल लिखते हैं तो गूगल में आप लोग कुछ भी वैल्यूएबल कंटेंट नहीं डाल रहे हैं, तो गूगल क्यों उसे वैल्यूएबल कंटेंट समझेगा। वहीं गाइज अगर आप लोग सेम यही लिखना चाहते हैं बट अगर आप लोग कुछ कीवर्ड में चेंजेस करें, जैसे कि हाउ टू मेक की जगह हाउ टू अर्न कर दें और मनी के आगे लगा दें how to earn money from village. अब गाइज ये जो कीवर्ड है इस पे बहुत कम लोगों ने आर्टिकल लिखा हुआ है, जैसा कि देख सकते हैं।
मात्र आठ रिजल्ट्स आ रहे हैं। तो गाइज अगर आप लोग इस कीवर्ड पे आर्टिकल लिखते हैं तो ये रैंक भी करेगा और इसी के साथ साथ आप लोग गूगल को कुछ ऐसी इंफॉर्मेशन दे रहे हैं जो यहाँ पे गूगल के डेटाबेस में पहले से नहीं है। तो ऐसे में क्या होगा, गूगल आप लोगों को कंटेंट को वैल्यूएबल समझेगा, आप लोगों को कंटेंट को जल्दी से इंडेक्स करेगा और ऐसे में क्या होगा गाइस कि आप लोगों के पास नो वैल्यू कंटेंट का एरर नहीं आएगा और AdSense Approval भी बहुत आसानी से मिल जाएगा। सो ये सेकंड चीज है जो कि आप लोगों को ध्यान रखनी है कि आप लोगों को अपने यूजर्स को, गूगल को कुछ वैल्यूएबल चीज प्रोवाइड करनी है जिसको गूगल इंडेक्स करे और बहुत ही तेजी से उसको अप्रूव कर दे। तो गाइस ये दूसरी चीज थी जो कि आप लोगों ने ध्यान में रखी। और अगर देखें गाइस यहाँ पे अगर हम डबल कोटेशन हटा भी दें तो बहुत सारे ऐसे रिजल्ट्स आ रहे हैं। तो गाइस आप लोगों को ध्यान रखना है कि कीवर्ड्स आप लोगों को अच्छे से फाइंड करने हैं जिस पे आप लोग आर्टिकल लिखने जा रहे हैं। अब इसके बाद जो थर्ड चीज है गाइस वो है rank on Google using long tail keywords. अब इसका एग्जांपल तो मैं आप लोगों को अपने वेबसाइट के थ्रू ही दूंगा, क्योंकि जब आप लोगों को ऑर्गेनिक ट्रैफिक चाहिए तो उसके लिए आप लोगों को अपने वेबसाइट को रैंक करवाना पड़ेगा। और अगर मैं आप लोगों को अपने वेबसाइट पे लेके चलूँ तो यहाँ पे कुछ कीवर्ड्स पे मेरी वेबसाइट रैंक है और गाइज वो कीवर्ड्स जो हैं वो लॉन्ग टेल कीवर्ड्स हैं और कुछ कीवर्ड्स पे तो मैंने एक वीक पहले ही काम किया है और वो रैंक होने लग गए। पहला जो कीवर्ड है वो है बैकलिंक्स कब बनाएं। इस पे गाइज मैंने काफी टाइम पहले काम किया था और ये अभी भी गूगल में सेकंड नंबर पे रैंक कर रहा है, जैसा कि आप लोग देख सकते हैं। इसी के साथ साथ एक और कीवर्ड मैं आप लोगों को दिखा देता हूँ, नो फॉलो बैकलिंक्स कैसे बनाएं। अब गाइज इसके बाद मैं आप लोगों को एग्जांपल भी दूंगा कि कैसे आप लोग अगर इसी कीवर्ड पे आर्टिकल लिखेंगे तो वो रैंक नहीं करेगा। जैसा कि देख सकते हैं अभी ये फोर्टी नंबर पे रैंक कर रहा है, कल ये 55 नंबर पे रैंक कर रहा था। एक दिन में मेरी वेबसाइट का जो पोजीशन है वो बहुत अच्छी बढ़ गई क्योंकि मैंने इसके लिए कुछ बैकलिंक्स बनाए थे। और इसी के साथ साथ गाइज एक और कीवर्ड अगर हम इस पे देखें तो अभी ये नॉट इन हंड्रेड है, मतलब कि हंड्रेड सर्च रिजल्ट्स में ये नहीं है, बट ये भी आ जाएगा जैसे ही मैं इसके लिए बैकलिंक्स बनाने का काम स्टार्ट करूंगा। तो गाइज मैं आप लोगों को अब एग्जाम्पल वाली बात कर रहा था तो मैं एग्जाम्पल के थ्रू बताता हूँ। अगर हम गूगल पे चले और अगर मैं आप यहाँ पे टाइप करूंगा इसकी नो फॉलो बैकलिंक्स कैसे बनाएं या बैकलिंक्स कब बनाएं या कैसे बनाएं, तो अगर आप लोग सोचे कि आप लोग इस कीवर्ड पे रैंक हो जाएंगे तो ये इम्पॉसिबल है, क्योंकि इस पे इनफ कंटेंट गूगल के पास है और आप लोग इनसे कुछ अलग नहीं लिखेंगे, इन्होंने जो लिखा है वही आप लोग लिखेंगे। बट अगर आप लोग लिखते हैं नो फॉलो बैकलिंक्स कैसे बनाएं और अगर हम इसे डबल कोटेशन में डालें तो आप लोग देखेंगे कि यहाँ पे मात्र दस रिजल्ट्स आ रहे हैं और एक वेबसाइट का दो रिजल्ट है। इसी के साथ साथ एक कोरा रैंक कर रहा है, यूट्यूब की वीडियो रैंक कर रही है। तो ऐसे में आप लोग अगर इस कंटेंट पे या इस कीवर्ड पे कंटेंट लिखते हैं तो ये बहुत जल्दी रैंक होगा। तो ये एक डिफरेंस होता है कि किस कीवर्ड पे काम करना है, ये आप लोगों को चुनना आना चाहिए और ये AdSense Approval में बहुत अच्छे से मदद करता है। तो ये तीसरी चीज थी जिसका आप लोगों को ध्यान रखना है गाइज। और इसके बाद गाइज एक हिडन रूल होता है गूगल एडसेंस का जिसके बारे में बहुत से लोगों को नहीं पता है और वो ये गलती करते हैं। तो मेक श्योर आप लोग ये गलती ना करें। और ये गलती है यूजर का एज। अब अगर आप लोग 18 साल से ऊपर हैं तभी आप लोग एडसेंस के लिए अप्लाई कर सकते हैं, अगर इससे नीचे हैं तो नहीं कर सकते। बट इसका भी एक वे दिया हुआ है गूगल ने, जैसा कि देख सकते हैं यहाँ पे आप लोग अपने पेरेंट्स के नाम से, उनके एड्रेस से अपना जो अकाउंट है वो बना सकते हैं। अगर आप अगर आप 18 साल से नीचे के हैं तो, ऊपर के हैं तो वेल एंड गुड है, आप लोग अकाउंट बना सकते हैं। बट अगर अंडर 18 है तो आप लोगों को अपने पेरेंट्स के, अपने गार्डियन के नाम के थ्रू अकाउंट बना सकते हैं और उनके पेमेंट मेथड से आप लोगों की सारी पेमेंट चली जाया करेगी। तो गाइज ये चौथी चीज़ थी जो कि आप लोगों को ध्यान रखना है और ये हिडन रूल है जो कि बहुत से लोगों को नहीं पता है, तो इसका भी आप लोग फॉलो कर सकते हैं। और इसके बाद गाइज जो बेसिक कुछ रूल्स होते हैं, जैसे कि एटलीस्ट 20 पोस्ट होना चाहिए, सारे पेजेस बने होने चाहिए, साइट का स्ट्रक्चर अच्छा होना चाहिए और गूगल में कुछ पेजेस इंडेक्स होने चाहिए। तो गाइस ये सारी चीज़ें अगर आप लोग कर लेते हैं, ये 4 से 5 चीज़ें, तो आप लोगों को किसी भी डोमेन पे, किसी भी Blogspot डोमेन पे, किसी भी Custom Domain पे AdSense Approval बहुत आसानी से और वो भी पहली बार में मिल जाएगा। सो गाइज I hope आपको मेरा ये वीडियो पसंद आया होगा, जिसमें मैंने आप लोगों को कैसे Google AdSense Approval ले, वो भी Custom Domain पे या Blogspot वाले डोमेन पे ये बताया। सो वीडियो अगर आप लोगों को पसंद आई तो मेक श्योर करिएगा कि आप लोग वीडियो को लाइक करेंगे एंड ऐसे ही वीडियोस देखते रहने के लिए चैनल को जरूर सब्सक्राइब करिएगा। सो गाइज मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, अंटिल then good bye.